सब्सक्राइब लेमिंग 360 सेनल अतवरन स्पिनर्स को शायद मदद मिल सकती है देखते हैं वो कैसा प्रदर्शन करते है और ये टेल्स इस बैट्समेन फ्रेंडली पिछ पर इन्होंने बल्ले बाजी करने का फैसला किया है चलिए अमपायर के पीछे दोनों टीमों ने बाउंडरी रोप को पार किया और मैच शुरू होने के साथ दर्शकों का भारी शोर बल्ले बाज के हातों में खुझली हो रही है इस पावर प्ले का भरपूर फाइदा लेने के लिए बल्ले बाज ने आगे बढ़कर डिफेंस किया फील्डर ने गेंड का बहुत अच्छा नुमान लगाया बाज़ भी मामला हो सकता है बल्ले बाज ने डाइव लगा दी है गेंड सीधा विक्टो में लगी लेकिन समय पर पहुँच गए कोई रन आउट नहीं सीधा लंबा के लाए डाउन दे ग्राउंड चार रन के लिए गेंड जा रही है वन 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 फोर्ड बल्ले का बाहरी किनारा लग सकता था एक बहतरीन गेंड पर उससे भी बहतरीन डिफेंस बैटिंग टीम के लिए बहुत अच्छा ओवर ये होरा है संपूर्ण आकरमंड क्योंकि दूसरे छोड से भी तेज गीद बाज आ रहे हैं एक रन के साथ रनों में इजाफा जारी रखा इसे से टाइम नहीं करपाए उठा के खेला है सीधा मैदान की तरफ क्या सबर्दस्त कैच फील्डर बहुत बहुत खुश ये गिरी पारी की पहली विकेट नया बल्ले बाज आता हुआ लगता है अपने टीम के उमीदों पर खरा उतरेगा ओवर्द विकेट करने जा रहे हैं कुछ परिवर्दन लाने के लिए इस पार बहुत अच्छा डिफेंस बैट्समैन का जाग बिश्टी इसमन है अब आसकी जीदमाने बिश्टी को मटता है फील्डर को चीरती होई बाल निकल गई अपनी शुरुआत करी है एक सुरक्षित स्ट्रोक के साथ अच्छा पार ने कहा आउट और चश्न का माहौल फिल्डिंग यूनिट में बल्ले बास आसानी से हार नहीं मानेंगे बल्ले का किनारा दिखाने के लिए डियारस लेंगे शायर एक के पीछे एक ये खोई उन्होंने एक और विकेट इसको बेसिक क्रिकेट खेलना चाहिए बस अपना नैचरल गेम खेले लगता है हमें एक तूफान देखने को मिलेगा क्योंकि दूसरे छोड़ से भी पेसर आ रहे हैं क्या ये ओवर दे विकेट बॉल करके लिए बिलकुल सीधा स्लोट में गेंद लेकिन बल्लेबास ने बहुत अच्छे डिफेंस के साथ उसे खेला हम दे दिया गया अंपायर दोरा लगता है बल्लेबास ना खुश इस निरने से और ये लेग भी फोर आउट शानदार डिलिवरी जिसने बल्ले बास को फांस लिया नए बल्ले बास आते हुए इनको टीम प्लैन के मताबिक खेल कर पारी को संभालना होगा गेन बास तैयार अराउंड दे विकेट गेन फैकने के लिए काफी रोचक होगा ये अब बास आउट और चश्न का माहौल फिल्डिंग यूनिट में बल्ले बास अमपायर के इस वैसले से मुद्मीन नहीं लगता यकीन के लिए रिव्यू लेंगे एक के पीछे एक ये खोई उन्होंने एक और विकेट गेन बास है ट्रिक पे है क्या गेन बास ही की है बॉलर ने ये गई एक और विकेट इसको अपनो बैसिक गेम खेलना चाहिए और अपनी विकेट नहीं गवानी चाहिए मौका है तीन विकेट लेने का हो चूक गए इस बार गेंद बाज बहुत बढ़िया गेंद बाजी का प्रदर्शन कर रहे है बल्ले बाज रन बनाने में चूक गए है इनको अपनी टीम के लिए टिक कर गेम के अंत खेलना होगा गेंद बाज ने साइड चेंज करने का फैसला लिया है लगता है कुछ खास करने जा रहे है पूरे नियंतरण के साथ समझदारी से गेंद बाजी कोई रन नहीं और एक विकेट भी इस ओवर में ये होरा इस संपूर्ण आकरमाण बल्ले बाज ने आगे बढ़कर डिफेंस किया फिल्डिंग साइड की ओर से थोड़ी आकरमक शैली का प्रदर्शन घजब की गेंद कोई संदे नहीं है कि बैटिंग साइड हताश हो रही है बड़ी हिध्यान से बाल को देखा और सीधा प्रहार किया अजब बार ने कहा आउट और चेश्न का माहौल फिल्डिंग यूनिट में लगता है बल्ले बाज नाखुश इस निरने से बल्ले बाज ने रिव्यू का फैस्टर लिया है और गेंद बाज की चतुर बालिंग बॉल सीधा टांगों के बीच लगी गेंद बाज ले गई अपनी फीस और बल्ले बाज का खाता भी नहीं खुल पाया ड़क पे आउट कर दिया नया बल्ले बाज अब समय है स्कोरिंग की गती को बढ़ाने का इस चिपको विकेट पर भरपूर लाब ले रहे हैं और अत्यधिक रिवर स्विंग मिल रही है बॉल किया बल्ले बाज आउट गेंद बाज की खराब गेंद और अमपायर ने कहा वाइट ने अंतरन खो बैट एक गेंद पर अपना नतीजा वाइट बाल बॉलिंग टीम का निरिशन साक्रमन बल्ले बाजो की तो मनो जानी ले ली हो एक के बाद एक दूसरी विकेट मिली बल्ले बाजो के लिए कोई जगा नहीं एक और विकेट के रिए गेंद बाज की हेट ट्रेक क्या शानदार स्पेल डाला है और गेंद बाज को मिली आज की पाँचवी विकेट सबरदस प्रदर्शन बॉलिंग टीम का घम असान एक और बल्ले बाज धूल चाटता हुआ एक बहुत खास सिनिंग की ज़रूरत पड़ेगी टीम का बेड़ा पार करने के लिए अच्छा मिश्रन कर रहे हैं यहां पर एक पार्ट टाइमर को ला करके ओवर दविकेट करने जा रहे हैं कुछ परिवर्तन लाने के लिए स्वीप की अफूरती से बहुत अच्छी विल्डिंग बैट्समेन को आगे बढ़ने का मौका ही नहीं दिया अटाउट सोरदार अपील अमपायर प्रभावित नहीं कोई विकेट नहीं दो रन सूजबूज वाली क्रिकेट खेलते हुए इस गेंद पर स्वीप किया नजाकत से और ये चार रन ओव काफी जल्दी खेल दिया और बल्ले का किनारा लगता हूँ और गेंद पॉंडरी क्योर क्या फिल्दिंगी है जबर दस्त देखने लाइग वन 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 फो अन साइट पर फ्लिक किया इस बार कुछ और रनों के लिए बहुत अच्छा प्रयास फील्डर दौरा बढ़िया थ्रू कमाल की फिल्डिंग शर्तिया बाउंडरी को रोका अपने इस प्रयास से बैटिंग टीम के लिए बहुत अच्छा ओवर स्पिन का समय आकरमट के लिए आ रहे हैं आफ स्पिनर हलके हातों से ऑन साइट पर खेला और बिलकुल आराम से और ये सुरक्षिट ढंक से एक रन के लिए खेल दिया है हलके हातों से ऑन साइट पर खेला और बिलकुल आराम से पॉलर की जोरदार अपील लेकिन अंध में अमपायर ने नकार दिया गेंग वास कुछ नया करने का प्रयास करना चाहते हैं अमपायर ने चेंज आफ साइड्स का इशारा किया और ये बल्ले के बीचो बीच में से शॉट लगाया अन साइड पर जड़ दिया विस फोटक शॉट पिचली के तरह दोड़े और बाउंडरी से थोड़ा पहले रोका अमपायर ने वाइड बॉल का इशारा किया और ये आउट क्लीन बॉल दूसरे चोर पर जम्योए बल्ले बास उनको नए बल्ले बास से पूर्ड सहियो की अपेक्षा है क्या ये ओवर दे विकेट बॉल करके बल्ले बास को चक्मा दे पाएंगे प्रयास तो पूरा इस बार डाउन तो पिचे से खेल दिया है एक खासा बलॉक किया इस मुश्किल गेंद पर गेंद बास रन ऐसे दे रहे जैसे सरकार का राशन बहुत बढ़िया हुए अल्डरा मेंद ट। अल्डरा गेंद अल्डरा में जाइसर जाता हुए इसानावूल झाल-षग स्ट्रीज को खासी महनत कर बोड़ पे लक्षे बाउसान केशाए मेहनत करनी पड़ेगी इस मैच को अपने पक्ष में करने के लिए एक्सपरेंश लेटाम मिक्वार लिए लिए उनको मर्दावश जाबी जाज़ा जाबी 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 पत्संदर स्वीब गेंज फील्ड को चीरते हुए निकल गई दो रन पूरे किये और कुल स्कोर की गाड़ी को आगे बढ़ाया और अपना खाता खोला एक अच्छी शुरूट बल्ले बास को एक एक रन के लिए अच्छी खासी लड़ाई करने पड़ाई बेहतरी इन प्रदर्शन फील्डर्ज वारा यहां कोई रन नहीं था और अमपायर को कहना ही पड़ा आउट इसको अपना बेसिक गेम खेलना चाहिए और अपनी विकेट नहीं कवानी चाहिए क्या शॉट लगाया बल्ले बास नहीं सिक्स क्या गर्मा गरम शुरुआत हुई है पहली गेन पे हिचो का जड़ दिया आउट और जश्न का माहौल फिल्डिंग यूनिट में बल्ले बास आसानी से हार नहीं मानेंगे बल्ले का किनारा दिखाने के लिए DRS लेंगे शायर बल्ले बास ने रिव्यू का फैसला लिया है जी हाँ ये थर्ड अमपायर के बाद निरने जा रहा है और अमपायर ने अपना डिसीजन बदल दिया है स्वीप किया कोई माफी नहीं गेंगे बास को एक टप और गेंगे बाउंडरी में स्वीप किया फूर्ती से ओवर के अंतिम गेंगे पर चार रन और बारी किनारा और गेंगे बाउंडरी की ओड कि बड़े जुता की ओडिवे McMडडरी 爸 हवा में स्विंग करते डिलिवरी बल्ले बास बहुत मुश्किल में वन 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 गेंद बास ने बल्ले बास को बांध कर रखा हुआ है एक रक्षा अत्मक शेली गेंद रफ्तार से बांडरी के और जाती हुई चार और रन मिलेंगे बैटिंग टीम को क्या घुमावदार स्विंग है ये किया हवाई फायर क्या ये इनको महेंगा पड़ेगा फूर्ड फूर्ड ओ ये काफी खतर ना को सकता है बल्ले बास के लिए बेल्स उड़ा चुके एक ही पर ओ ये आउट हो सकते हैं तीसरे अप ऐसे फैसली के लिए पूछा गया है ये आउट है या नोट आउट कीपर का अच्छा प्रयास लेकिन बल्ले बास सुरक्षित गेन हवा में और एक सुरक्षित हातों ने गेन को लपक लिया कहानी खतम विजेता टीम का क्या प्रोदर्शन रहा इस परिणाम से वे बेहत खुश होंगे आज के मैं और दा मैच ने तो जंडे गार दिये गेन से किया एक विश्वस तरिये प्रोदर्शन करकें तरिया प्रोद्वस करणाफ प्रोदर्शन यह हो जए प्रूदर्शन करणाफ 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 झाल झाल